तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बान एजक्रेशन में तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं सैनिक स्कूल इंट्रेंस रिजाम क्लश 9 का साइन्स का एक बहुत ही ज्यादा इंपॉटेंट चेप्टर जिसका नाम है रिपर्डेक्शन इन प्लांट और यह जो हमारा को पढ़ाया था अगर आक आपने नहीं पढ़ाया तो जा के पढ़ाया और इस वीडियो में सफ्कूल सफूय तो नहीं कर लिए तो आधका में नियुक्र इसकूल में आप प्लांट पढ़ाया और उसमें जो भी basic चीज होते हैं reproduction से वह भी मैं आपको पढ़ा दिया हूँ तो सबसे पहले आप वीडियो जा के देख लिए तो plant भी जो होते हैं वह दो टाइप से इनका reproduction होता है एक होता है asexual reproduction और दूसरा होता है हमारा sexual reproduction अब asexual reproduction जो plant में होते हैं वह आपको बहुत डिफ्रेंट डिफ्रेंट टाइप के आपको देखने को मिल जाएंगे जैसे में plant में asexual reproduction में आता है vegetative propagation, birding आता है, fragmentation और spore formation यह क्या होता है यह जो भी आप मेठड नीचे देख रहे हैं यह asexual reproduction के टाइप होता है अब एक चीज आपको धियान डखना है कि आपको asexual reproduction और sexual reproduction मालूँ होना चाहिए asexual reproduction में क्या होता है कि एक ही patterns का नीड होता है और साथ ही साथ gamete का यूज नहीं होता है sexual reproduction में हमारा gamete का यूज होता है तो अब हम देख लेते हैं कि यह जो plant के asexual reproduction है और sexual reproduction है यह क्या होते हैं तो सबसे पहले हम यहां पे देख लेते हैं plant के asexual reproduction तो यहां पे asexual reproduction plant में क्या होता है asexual reproduction the new plant are produced without using the seeds तो यहां पे आपको धियान देना है कि प्लांट में जो भी asexual reproduction होता है, उसमें क्या होता है, जो भी new plants form होता है, उसमें seeds से वो form नहीं होता है, आपने mainly देखा होगा कि कोई भी plant जो है, वो जनम किस seed से लेता है, seeds से लेता है, हम उसका बीज रोपते हैं, और फिर जो है, वो बीज बड़ा बड़ा, धीरे धीरे बड़ा होके, वो पेर में convert हो जाता है, तो यहां पे क्या होता है, तो mainly आपने देखा होगा कि seeds से कोई भी plant reproduce करता है, लेकिन कुछ ऐसे भी plant है, जो seeds से reproduce नहीं करते हैं, तो यहां पे asexual में seeds का use नहीं होता है, वो ही पे आपको देखना है कि sexual reproduction में क्या होता है, seeds का use होता है, तो बहुत ही ज्यादा simple चीज था, asexual में seeds का use नहीं होता है, और sexual reproduction में seed का use होता है, अब यह जो आपको समझ में आ गया होगा, अब यह जो asexual reproduction होता है, वो किस तरह से ह वो मैं आपको बता देता हूं आगे तो देखे, plant के आपको 2 parts मिल जाएंगे एक part होता है vegetative part और दूसरा होता है reproductive part अब यह vegetative part क्या होता है तो यहां पर देखे, these are part of plant that play a major role in life cycle of plant such as preparation of food, transportation of food, water and nutrients तो देखे, plant के vegetative part क्या होते है ऐसा part जो food बनाने का काम करते हैं, plant के food को क्या करते हैं, transport करने का काम करते हैं, nutrients प्रभाइड करते हैं, तो यह सा part में क्या हो गया, root हो गया, steam हो गया, leaves हो गया, आपको मालूम है कि root का काम क्या रहाता है, जो भी minerals है soil में, उसको absorb करना, और steam क्या करता है, जो भी mineral soil plant absorbed किया है, उसको transport करता है, और lips क्या करता है, खाना बनाने का काम करता है, तो यह जो है, यह vegetative part हो गया है, अब reproductive part क्या होता है, तो reproductive part जो है, वो safe for safe reproduction में role play करेगा, तो these are the part of plant, that play a major role in the reproduction process in plant, तो देखे, यह ऐसे part होते हैं, जो reproduction process में क्या करते हैं, help करते हैं, जैसे में flower हो गया और fruit हो गया, यह दो ही ऐसे part है, प्लांट के, ओ क्या हो गया, यह reproductive part हो गया, flower और fruit, यह main reproductive part होते हैं, और vegetative part क्या हुआ, जो खाना बनाने का काम करें, transportation का काम करें, और भी जो भी काम है, वह हमारा करता है vegetative part, अब हम देख लेते हैं, कि यह जो vegetative part से, हमारा कौन कौन सा plant जो है, और reproduce करता है, तो यहां पर देखे, vegetative propagation, तो vegetative part से आया है, हमारा vegetative propagation, अब यहां पो देखाना के ब्लाइक अच्टार्च सनगें पूर आ अपे आपधा था। तो उसमें हमारा क्या आता है, तो यहां पर आपको ध्यान देना है, कि steam से reproduce कौन-कौन सा प्लांट जो है, वो करता है, यह आपको ध्यान में रखना है, और यह बहुत ही जदा important point है, तो steam, मतलए कि जो भी प्लांट होते हैं, उसके steam को हम क्या करते हैं, कट कर देते हैं, और उ यह ऐसे प्लांट है, वो steam से reproduce करते हैं, जैसे में आप कह किजिएगा, रोज, रोज प्लांट का एक steam लीजिएगा, उसको कट करके आप उसको कह किजिएगा, लगा देजिएगा, तो उसका steam होगा, वो एक न्यू प्लांट में develop हो जागा, same to same है, इक के साथ, sugar can के भी साथ हम sugar can का बीज नहीं मिलता है, हम क्या करते हैं, जो थोड़ा सा sugar can का steam को कट कर देते हैं, और हम उसको अपने खेत में लगा देते हैं, तो यह new sugar can में develop हो जाता है, और cactus के भी साथ हमारा same चीज है, तो यह आपको समझ में आगे होगा, कि steam के दुआरा कौन सा प्लांट जो है और डीजिெ-दूरा, यह रे-पर डीज़िद होटा है, और steam में खास कर हम उसको कट करके काशे करते हैं, अब देखे, हम क्या हम यह यह-प्लांट के काधे हैं और हम उसके तान को दूरा कर देगा देते हैं, जिसमें हमारा जैस्मीन आता है, तो फिर होता है, यह हमारा steam से यह भी steam से हो रहा है यह भी steam से हो रहा है अब आ रहा है ग्राफ्टिंग अब ग्राफ्टिंग क्या होता है तो हम क्या करते हैं इसमें एक प्लांट और दुसरे प्लांट का steam लेते हैं और हम उसको क्या करते हैं दोनों को जोड़ के लगा देते हैं तो न्यू प्लांट में हम जैसे में Apple हो गया Mango हो गया रोज तो यह जो भी मैं आपको Example बता रहा हूं यह बहुत ही ज़यान देने वाली बात है कि यह सब जो चीज है यह सिर्फ और सिर्टने वाली चीज है यह जो भी मैं आपको बता रहा हूं यह सारा चीज पूछ सकते हैं चलिए अब हम देख लेते कि lips के द्वारा कौन सा plant जो है वो reproduce करता है तो यह बहुत ज़्यदा important ब्राइव फाइलम अब यह ब्राइव फाइलम क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूं तो यह एक plant होता है और यह plant किस तरह से reproduce करता है तो इसके lips से क्या होते है न्यू प्लांट हो जाते हैं जैसे मैं यहां पर दिख रहा होगा यह आपको एक न्यू प्लांट दिख रहा होगा यह आपको एक न्यू प्लांट दिख रहा होगा यह आपको एक न्यू प्लांट दिख रहा होगा यह न्यू प्लांट तो यहां पर दिखेगा कि इसके lips से क्या हो रहे है न्य पोटाइटो, डैलिया, जिंजर, ओनियन, तो यह जो भी आप प्लांट देख रहे हैं, यह सब क्या है, रूट से या हमारा, बल्ब से करते हैं, जैसे में यह जो आप देख रहे हैं, यह प्याज किस तरह से रिप्रड्यूस करता है, यह जो है, वो रूट से करता है, अब यह नहां पर देखे, यह आप देखे, कभी भी अगर आप आलू का खेती किया होंगे, या खेती होते हुए आप देखे होंगे, तो हम क्या करते हैं, आलू के पार्ट को डिवाइड कर देते हैं, और जिस पार्ट में थोरा सा आपको एक बल्ब टाप का structure दिखेगा, आंख टाप करते थे और लिप से करते थे, और इस टीम में मैं आपको बताया कि cutting, cutting के बाद मैं आपको layering बता दिया और grafting और यह जो है lips और roots जो है वह आपको समझ में आ गया होगा, तो अब lips से भी मैं आपको बताया था है कि brow phylum जो है और करता है, अब हम देख लेते हैं कि budding क्या होत तो यहां पर देखें, बहुत ही जदा important point है यह बहुत ही important, अब यहां पर देखें, in this process, a daughter individual is formed from a small protection on parents body called bud, इसमें क्या होता है, एक हमारे पास parents body होते है और उसमें से एक छोटा सा structure निकलता है, उससे हमारा new baby का production होता है, अब यहां पर यह कहां पर होता है, ओ मैं आपको बता देता हूं, तो यहां पर देखें, hydra का मैं आपको example देऊंगा, तो hydra में यहां पर ध्यान देजिगा, कि यह हमारा hydra है, और hydra से क्या हो रहा है, एक small projection निकलता है, यहां पर ध्यान देखें, यह जो है, ओ small projection निकलता है, अब यह small projection धीरे धीरे बड़ा हो गया, और लास्ट में, यह जो small projection हो हमारा हो गया? detached हो जाता है, मतलब कि यह जो पार्ट होता है, और अलग हो जाता है, तो यहां पर देखेंगा, कि यह चोटा सा आपको bird दिख रहा हूगा, bird, small projection, अब यह बड़ा हो गया, यह बड़ा होगा, अब यह पर देखेंगे, यह parents हो गया, पहला जो हमारा हाइडा हो गया ओ पेरेंस बड़ी और यह जो दूज्टरा हो गया वह डॉ integrity हो गया यहां पे आपने देखिएक किस तरसे होता है बड़ से होता है और यह जो एस्मॉल ट्रॉच्चर देख रहे हैं आप इसको हम इसको बड़ बोलते हुं अब ये कहा कहा पर होता है, कौन ओर्णीसम में होता है यह वह आपको pamię Шट में होता है, आपको याद रखना है और साथ है, यह साथ फोर्णीशन में भी होता है यह आपको ध्यान में रखने वाला है, क्योंकि एक्जामपल आपसे पूछा जा सका है अब यह spore formation क्या होता है, तो spore formation भी आपको बहुत ही ज़्यादा simple चीज है तो यहाँ पर spore formation बताने से पहले मैं आपको क्या करता हूँ, इसका diagram बता देता हूँ अब यहाँ पर देखें, यह क्या है, यह हमारा structure है, और spore formation किस में होता है यह हमारा moss में होता है, forms में होता है और braid moss में, अब यह जो भी चीज में होता है, उसको मैं बता देता हूँ तो यह जो भी plant हो जाए या animal हो जाए, उसमें क्या होता है, यह आपको एक गोला कार टाइप का structure दिखेगा और इस गोला कार structure में आपको एक sail दिखेएंगे, थोड़े थोड़े sail जो है और इसके अंदर भड़े भड़े रहते हैं अब यह sail जो है, ओधीरे धीरे भड़े होते हैं और यह जो होते हैं और फट जाते हैं तो यह होता है हमरा spore formation, तो spore formation का मैं यहाँ पर देखे, some plant content spore अब यह spore क्या होता है, तो यह आप इसको एक sail समझे, that float in the air and cause asexually protection तो यहाँ पर spore होते हैं, यह जो structure देख रहे हैं, यह जो मैं आपको यहाँ पर radical का sail बनाया यह spore होते हैं, और फटते हैं और फिर जहां पर इनको favorable condition मिलता है, जहां पर इनको moisture मिले, nutrients मिले, तो उहां पर यह एक new plant में क्या होते हैं, germinate हो जाते हैं यह जो भी example है, यह आपको ध्यान में रखना है कि बहुत ही ज़्यादा important है कि को आपसे mainly example आपसे पूछ देगा, चलिए अब हम आगे बरते हैं तो अब हम जान लेते हैं कि sexual reproduction in plant, तो यह जो part है, यह सबसे ज़्यादा important part है या तो उसके flower होते हैं, या fruit होते हैं, तो यहाँ पर आपको मालूम होनना से है कि flower से ही हमारा fruit बनता है तो हम देख लेते हैं कि यह flower होते हैं, वो mean reproductive part होते हैं अब यह क्या, क्यूं होता है, कैसे होता है, तो वो सारा चीज मैं आपको बता देता हूँ The flower of plant are its reproductive organs that participate in sexual reproduction process तो plant के flower जो होते हैं, वो क्या होते हैं, और यह ही जो हुआ है, वो reproduction process में involved होते हैं अब यह flower होते हैं, इसके भी आपको बहुत सारे part दिखे जाएंगे जैसे में यहाँ पे, आपको flower के different parts दिखे जाएंगे और यह जो चीज है यह आप 5th standard में भी पढ़े होंगे, आपको इसका structure बनाने के लिए आता होगा 5th standard में तो अब flower के structure आपको यहाँ पे देखे, यह जो आपको colorful part दिख रहा होगा, यह petal होता है यह जो part दिख रहा होगा यह enter होता है, और enter से नीचे जो होता है वह हमारा filament होता है और enter filament मिलके stamen बनाते हैं, तो यह जो सारा चीज है वह मैं आपको परहाने बाला हूँ आपको घवराने की कोई जरूरत नहीं, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि stamen क्या होता है तो यहां पर देखे, the male reproductive part of the plant are called estamens, it consists of filament and ether तो यहां पर आपको ध्यान देना है कि stamen जो होता है, वह male reproductive part होता है, किसी भी plant का male reproductive part क्या होता है, stamen होता है अब यहां पर stamen के पास filament भी होता है, और enter भी होता है, मतलब कि filament and anther मिलके हमारा stamen बनाता है अब यह कहां पर होता है वो मैं आपको बता देता हूं तो यहां पर देखें, यह जो पार्ट आप देख रहे हैंगे मैं यहां पर पेन का color change कर लेता हूं ताकि यह सारा चीज हो आपको समझ में आदे अब यह जो पार्ट देख रहे हैं यह पार्ट स्टेमेन है और स्टेमेन किस चीज से अटाच है यह फिलामेंट से अटाच है और स्टेमेन हमारा किस चीज से बना यह हमारा एंथर से बना है और फिलामेंट से बना है तो एंथर और फिलामेंट मील के क्या बनाता है स्टेमेन हो गया यहां पर यह filament हो गया और यह एंथर हो गया अब देखेगा कि एंथर के पास आपको pollen grain मिलेंगे pollen grain एंथर के पास आपको मिलेंगे अब यह pollen grain मैं आपको क्यों समझा रहा हूं तो यह आपको आगे समझ में आएगा pollen grain जो होता है वो बहुत ही vital role play करता है प्लांट के reproduction में तो यह हो गया pollen grain चलिए अब यहां पर देखेगे stamen consists of enter that has pollen grain these pollen grain produce male gamut तो यहां पर मैं आपको बोला था कि pollen grain जो होते हैं बहुत ही ज्यादा important जीज़ होता है pollen grain अब यह जो होते हैं यह male gamut produce करते हैं क्या होता है और स्टेमें कि हमया पर रहरा है तो आपको मालूम और स्टेमें जो होते हैं प्लावर के से बना होगा ए तो फ्लावर के और Islands वॉलन ग्रेन आपसको एक सेल समझ सकते हैं और इसी में क्या रहा था है रहता है मेल गया मेट ugh रह ठाता है तर्रीं से रहा रहता है ज्यक्रावित मेल रिपरड़ड़क्टी पार्त हमरा प्लांट गया होता है तो होता है पिस्टिल was थीर फेल्री पार्ट प्रस्फी से रा त्सकंद usa स्पधाथ से के समझ में malt 123 को पार्ट देखरें यह कहा है जो होता है पिश्टील रभी जाए हूँ चाहिए, कमाल भी, ऐसे चीजान त्टियल का समें से बनीन और और स्पेशल डाग्राम pistol किसे चीज़ बना हुआ , ऊपर वाला पार्ट इसका stigma होता है। यह जो part tv हो गया वोस्ताइल हो गया और नीचे वाला ऀब्ट होता हूँ हो और यह आ और अाल बहुत है। अब हम देख लेते कि stigma का क्या काम रहता है। तो इहां पर देखें, तो यह जो stigma होता है, यह एक sticky surface रहता है, तो जब भी pollen grain अगर किसी कारण वस यहां पर आता है, तो pollen grain क्या हो जाता है, इसमें सट जाता है, pollen grain हो जो होते हैं, और सट जाता है, और फिर यह जो pollen grain होते हैं, और धीरे-धीरे करके style के help से, style एक tube होता है, इसके help से कहां पर चला जाता है, यह ovary में चला जाता है, और फिर जो होते हैं, और reproduction take place होते हैं, अब यहां पर देखे, style, it is a tube-like structure, bit connect the stigma and the ovary, तो यह जो मैं आपक एक tube है, अब आगे हमारा ovary, it contains egg in which the female gametes or egg is formed, तो यहां पर देखे, ovary क्या रहाता है, वह ovary जो है, बहुत ही ज़्यादा important है, क्योंकि यह female gametes produce करता है, female gametes, ovary जो है, वह female gametes produce करता है, तब हमारा क्या होता है, reproduction take place होता है, तो यह सारा चीज है, वह आपको समझ में आ गया होगा, कि stigma क्या होता है, pistil क्या होता है, तो stamen, मैं आपको बताया, कि male reproductive part होते हैं, इसमें आपको एंथर मिल जाएगा, और filament मिल जाएगा, और यहां पर ovary, और यहां पर stigma, sticky surface होता है, क्योंकि यहां पर आगे pollen grain, सट जाते हैं, तो जिसे हमारा reproduction take place होता है, अब हम जान लेते हैं, कि unisexual flower क्या होता है, और bisexual flower क्या होता है, तो some flower contain both stamen and pistil and are called bisexual flower, तो देखें, यहां पर unisexual के जगा, bisexual हो गया, तो आपको ध्यान नहीं देना है, कि तो, आपको सिर्फ इतना ध्यान देना है, कि तेखें, यूनी मतलब 1 होता है, और बाई मतलब 2 होता है, तो बाई-sexual flower होता है, जिनोंके पास stamen भी होता है, और पीहते हैं AND तो निक science flower होता है, यहां पर पीश्टिल होता है, यहां पर बता देना जासा क्या है, एक जो heading है decre आसी घ्यान देना नहीं देना है क्योंकि ही ओपर हमाले के या दिल से चलात आगा बनीच घ्या CJ अगीशना है तो ऑपको इतना ध्यान नहीं देना है कि आसी की stamen भी होता हैar – PLUS PISTELa ऑब UNISEXUAL , तो इनके पास stamen हो या इनके पास PISTELa तो यह UNISEXUAL FLAVER पपाया हो जाता है Ultaminer , ngurum, coconut कोकोनत यह हमारे क्या हो गई UNISEXUAL FLAVER मतल़ की इनके पास एक ही reproductive राट होता है या उनके पास MALE reproductive पार्टोलGres 2016 अब यह जो plant होते हैं उसमें reproduction किस तरह से होते हैं तो मैं आपको बता दू कि reproduction जो होते हैं plant में वो pollination के कारणी होते है और pollination जो है सबसे ज्यादा important point है क्योंकि इससे आपको समझ में आएगा कि plants जो है वो किस तरह से reproduce करते हैं और कहां पर चला जाता है और इसी से क्या होता है reproduction टेक प्लेस होता है तो आपने कभी भी देख कभी भी आप flower को दिखेगा तो आप उहां पर आपको दिखेगा कि बहुत सारे चोटे-चोटे कीरे मौकवरे उस पर उड़ते रहते चाहे वो butterfly हो गया या honeybee हो गया तो यह honeybee क्या करता है तो honeybee जो है वो एक तरह से agent रहता है अब यह किसकी का agent रहता है तो इसके यह जो भी insect हो गया तो उनके पैड पर क्या होता है पॉलेन ग्रेन चिपक जाते हैं और जब यह जो butterfly हो गया या honeybee दुसरे plant पे जाते हैं तो यह जो pollen grain को यह carry करके दुसरे plant पे छोड़ते देते हैं और उहां पे क्या होता है यह stigma पे ओ पॉलेन ग्रेन इस्टिक हो जाता है और यह जो है ओ पॉलिनेशन हो पाता है water भी करता है और insect भी करता है तो बिंड से भी pollination होता है बहुत ही जोड़ का आंधी आएगा तो pollen grain ऊणके एक flower से दूसरे flower पे चला जाएगा या एक plant से दूसरे plant पे चला जाएगा इंसेक्ट भी बहुत ही वाइटल रोल प्ले करते हैं तो यह आपको मालूम चल गया कि यह जो होते हैं और किस तरह से pollination क्या होता है अब देखें pollination जो भी होते हैं वो दो टाइप के pollination होते हैं तो पहला जो होता है हमारा self-pollination होता है जिसको हम autogammy बोलते हैं और दूसरा जो होता है हमारा cross-pollination होता है और self-pollination क्या होता है when the pollen grain land on the stigma of the same flower तो देखें मैं आपको बताया था कि pollination में क्या होता है pollen grains होते हैं वो एक plant से दूसरे plant पे चले जाते हैं या एक flower से दूसरे flower जाता है तो यहां पर self-pollination क्या होता है when the pollen grain land on the stigma of the same flower तो मैं आपको बताया था कि कुछ plants जो होते हैं उनके पास stigma भी होते हैं और pistil भी होते हैं तो यहां पर क्या होता है जो भी pollen grain होते हैं वो एक ही flower से दूसरे flower पे चला जाता है जैसे मैं यहां पर देखे। Mutter is still Gall switching में क्या होता है यह जो हमारा Mae here is the flower here the pollen grain पर पाललयन के कान करता है honey week अब उनके ने सेम बॉलनट के को पलूंचे करyllता है जह सेम प्लांट मेंशन पर कहता है पॉललंडं को carry कर लेता है तो यह हमारा हो गया जलिमेंस के को हुदा है जक्लाइशों में क्लाइन संपचाब क्ोर्स फीक को दीजान में रखा तो उम्या बढ़ा लिंग वाइटी है ये हमारा फालिनष डिफिल यह इहां पे मैं susceleni अब सेल पॉलिणेशन में जो सिटिंग मैं एक rook मुण। के ऑन्हों के में ju фmt ऐनले agr सेम ध्नलब के चला जाता है जल में आपकि यह राय होसा वया ऑपन कंट दूसरे फल्लावर पे नश में tür अब को थिर राय हो έχ deficit वहारा cell pollination आपको देखने को मिलेगा और जब हमारा दूसरा plant या दूसरा फ्लाबर आता है तो हमाँ आपको अपको प्रॉस पॉलिनेशन क्या होता है वह मैं आपको समझा दिये अब हम देख लेते हैं fertilization and seeds and fruit formation मतलब कैसे होते हैं seeds form कैसे होते हैं तो देखें after pollination male gametes and female gametes fuse to form a new cell तो मैं आपको बताया था कि sexual reproduction में क्या होते है male gametes and female gametes fuse करते हैं और वह एक jicot बनाते हैं अब इसके पास क्या होता है jicot जो होता है वह develop हो जाता है और यह jicot embryo में convert हो जाता है अब embryo में क्या होता है तो after fertilization process the ovary of flower grown and developed into fruit तो देखें fertilization जो होता है वह कहां पर होता है fertilization जो होता है वह ovary में होता है और यह ovary जो होता है और दीरे-दीरे develop होके क्या होते है यह हमारा fruit में convert हो जाते है तो यहां पर हमारा चेप्टर रिपरड़क्शन इन प्लांट्स हो है और complete हो चुका है पार्ट वन में मैं आपको reproduction in animal पढ़ाया था और पार्ट टू में मैं आपको reproduction in plant पढ़ाया था धन्यवाद जय हिंद जय पाड़त